तो दोस्तों प्रेवियस वीडियो में मैंने सेडेटिव हिपनोटिक्स को कवर कर दिया था उसमें मैंने आपको क्लासिफिकेशन डेफिनेशन बता दिये हैं इस वीडियो में हम ड्रग को डिसकस करेंगे जिसमें हम लोग देखेंगे डाया जिपाम को देखेंगे फ्रेंड्स और अलप्राजुलाम और एक लाश्ट ड्रग है इसको नाइट्रा जिपाम कहते हैं तो इन ड्रग्स को हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो हमारा सेड़ सबसे पहले आते हैं डायाजिपाम में यह इसका स्ट्रक्चर रेफ्रेंट्स और इसके मॉलेकुलर फॉर्मूला पर हम लोग आते हैं तो मॉलेकुलर फॉर्मूला इसका है इसका मॉलेकुलर फॉर्मूला है दोस्तों हम लोग इसके केमिकल नेम पर आते हैं तो इसका केमिकल नेम है पर आते हैं तो इसकी फिजिकल प्रोपरटि और इन भॉलेकुलर फ़र्मूंदाम ≫ड फॉर्मूल इम एइल होती है इसकी chemical property, अब इसके use पर आते हैं, इसके uses हम as a anti-anxiety, anti-convergent यूज कर सकते हैं, इसको general anesthetic में भी यूज कर सकते हैं, और as a sedative and hypnotic यूज करते ही हैं, इसके storage पर आते हैं, इसकी storage में friends हमको protect from light and store at 15 to 13 degree centigrade, इसकी storage पर हमें ये precautions पर ध्यान देना होगा, और इसकी formulation पर आएं friends, तो formulation में हमें इसे tablet capsule injection, gel आदी में या ITC किसी भी formulation में इसको हम लोग आपा सकते हैं, आराम से, इसके brand name में आएं, तो इसके brand name में है, already cupom, तो ये इसके brand name है, और इसके doses पर आएं friends, तो इसको 2 to 10 mg, 2 to 4 time in a day, या per day इसको use कर सकते हैं, as a medicine, अब हम लोग अलप्रा जोलाम पर आते हैं, तो ये रहा इसका structure friends, अब ये molecular formula पर आएं, तो molecular formula friends इसका होता है, C-17, S-13, C-L, N-4, इसका molecular formula है friends, अब इसके chemical name पर आते हैं, तो इसका chemical name है, 8 chloro, 1 methyl, 6 phenyl, 4H, benzo, in bracket 1, 2, 4, tri, azolo, in bracket 4, 3, bracket close, in bracket 1, 4, bracket close, diazepine, तो ये इसका chemical name है friends, अब इसके physical property पर आते हैं, तो इसकी physical property, white crystalline solid powder होती है, इसकी chemical property पर आते हैं, तो इसकी chemical property, insoluble in water and soluble in methylene chloride होती है, और इसके uses में friends, तो इसे हम anti-anxiety, as a anti-culvergent, as a general anesthetic, और sedative hypnotic के form में यूज करते हैं, तो अब हम इसके storage पर आते हैं, तो इसको भी हमें protect करना होता है, इस light से, तो protect from light and store at 15 to 13 degree centigrade, formulations पर आएं, तो formulations में friends, syrup, cream, liquid, ointment, gel, tablet, capsule, pills, इन सब ही form में इसको हम easily available हमें मिल जाता है, तो अब इसके brand ने में आते हैं, तो इसका brand नम होता है Aram, और होता है Abizox P, और एक होता है Abizox SR, तो इसके doses पर आएं, तो इसे हम 0.5 mg everyday use कर सकते हैं, अब आते हैं, हमारे third drug भी जो हो है Nitrazipam, तो इसका structure friends यह है, इसके molecular formula पर आते हैं, तो इसका molecular formula है C15, H11, N3O3, अब इसके chemical name पर आएं, तो इसका chemical name है 7 Nemo, 5 Phenyl, 1H in bracket 1,4 bracket close, Diazepine 2, 1, यह इसका chemical name होता है friends, अब हम इसके physical property पर आते हैं, इसकी physical property है friends, yellow crystalline powder, इसकी physical property होती है, अब इसके chemical property पर आते हैं, तो इसकी यह soluble in alcohol, and insoluble in water, इसकी chemical property होती है, तो अब हम लोग uses पर आते हैं, तो इसे हम as a sedative and hypnotic ही use करते हैं, other no, so storage पर आएं, तो इसे store at a room temperature and protect from light, इसको store करने के लिए हमें store, जो होता है, इसको store करने के लिए room temperature पर store कर सकते हैं, और इसको sunlight से या light से हमें इसको protect करना होता है, इसके formulation पर आते हैं friends, तो इसका formulation tablet capsule और injection के form में use कर दिया, किया जाता है, इसके brand name में आएं, तो इसके brand name होती है, नाइट्रा 10 और नाइट्राज जेड, यह इसके brand name है, एक और है, नाइट्रा वेट, अब इसके doses पर आएं friends, तो इसके dose होते हैं 5 mg to 10 mg, यह इसके dose हैं, अब एक और drug है, phenobarbital, phenobarbital का यह structure reference, अब इसके molecular formula पर आते हैं, तो इसका molecular formula है, C12, H12, N2, O3, यह इसका molecular formula है, अब इसके chemical name की तरफ आते हैं, 5-ethyl, 5-phenyl, pyrimidine, 246, trione, यह इसका chemical name है friends, अब इसके physical property पर आते हैं, तो इसकी physical property है friends, white crystalline powder, और इसकी chemical property होती है, soluble in water and alcohol, uses, इसे हम as a sedative hypnotic and anti-convergent के form में यूज कर सकते हैं, so अब इसके storage पर आते हैं, storage, so store at a room temperature, 15-30 degree centigrade, so अब formulations पर आते हैं, so इसे हम capsule, tablet, injections के form में यूज कर सकते हैं, अब इसके brand name में आएं, तो इसका brand name होता है friends, phenoborb, phenotone, और एक होता है beetle, so यह इसके brand name है, अब इसके doses पर आएं, so इसके dose होते हैं friends, 5 mg to 10 mg, पर kg body weight, so यह थे हमारे sedative hypnotics के drugs, जिसको हमने आज discuss किया है, अब next video में हम anti-psychotic के classification, और उसके other definitions और उसके drugs को discuss करेंगे, It's a skyoh, i knew it's clean, We will send the wall, We should hold together the sky कर दो कर दो कर दो